आप देख रहे हैं देश का मिजाज और आज देश के मिजाज में बात देश यानि के राष्ट पिता महात्मा गांधी की कि इस पर बात करेंगे महात्मा होने का अर्थ क्या है आज के संदर्ब में लेकि उससे पहले आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट की जब महात्मा गांधी पहुंचे आजादी से पहले लक्नव और लक्नव के एक्सेशन में पहुंच रहे थे जहां उनकी पहली बार मुलाकात हुए थी जवालाल लहरू से उसके उपर एक रिपोर्ट है पहले वो देखिए फिर करेंगे इस पर आप चक्छाब सत्य अहिंसा और मानवता के पुजारी और देश की राश्पिता महात्मा गांधी का जन्वत 2 अक्टूबर 1879 को गुजरात की पोरबंदर में हुआ था वो पुतली बाई और करमचन गांधी के तीन बेटों में सबसे छोटे थे देश की आजादी में सबसे महत्पूर भूमी का निभाने वाले महात्मा गांधी की नाकेवल देश में बलकि विदेश में भी गहरी पैट रही दो अक्टूबर को उनका जन्म दिवस प प्रदेश की राजधानी लखनो का नाम कई बजहों से जाना जाता है यहां बापू से जुड़ी तमाम ऐसी यादे हैं जो आज भी लखनो अपने अंदर समेटे हुए है बताते चलें कि देश के पहले प्रधानमंत्री पंड्री जवाहलाल नहरू की बापू से पहली मुलाकात लखनो के चार बाग रेलवे स्टेशन पर हुई थी महात्मा गांदी 26 दिसंबर 1916 को पहली बार लखनो आये थे मौका था कॉंग्रेस के अधिवेशन का जिस दोरान वो पांस जिनों तक शहर में रहे बापू कॉंग्रेस के अधिवेशन में हिस्सा लेने पहुचे थे उसी दोरान मोतिलाल नहरू, जवाहललाल नहरू और सयद महमूद ने एक साथ लोगों को संबोधित किया ये वही समय था जब पंडित नहरू ने बापू के साथ मिलकर देश की आजादी के लिए संघर्ष करने का फैसला लिया था गोखले मार्क पर आज भी महात्मा गांधी का लगाया हुआ पेड़ आप देख सकते हैं वैसे तो वो कईबा लखनव आ चुके थे लेकिन आजादी से कुछ साल पहले ही वो दोबारा यहां आये थे इस दोरान वो कॉंग्रेस की पूरो अध्यक्ष श्रीला कॉल के भी घर गये थे वहाँ बापु ने अपने हाथों से एक पौधा लगाया था जो आज भी अपनी जगर पर टिका हुआ है और लहला हा रहा है देश के राश्पिता महात्मा गांधी की 150 मी जैनती पर न्यूज उनिश रद्धान जिली अर्पित करता है तो आप में देखा किस तरीके समाहत्मा गांधी जब पहली बार पहुचे लकनौ और वहाँ बरगत का पीड भी उन्होंने लगाया चार बाग रेलिवें स्टेशन पर जो आला लहलू से पहली बार उनकी मुलाकात महीं पर हुई लेकिन आज जो हमारा आप पीछे देख भ जब राष्टपता की उपादी मिलने के बाद दूत्रे देश का एक राष्टपती नर्यरमोदी को देश का पिता बोल दे ऐसे संदर में एक राष्टपता होने का क्या आथ है एक ये किसी को ये उपादी दे दे देना इसका कोई आर्था नहीं रहता है क्योंकि जब तक की जो उपादी है उसको आप जिस्टिफाई नहीं कर रहे हो तो हम जब बात करते हैं महात्मा के नाम से ही हमारे जहन में जो एक तस्वीर निकल का आती है वह उतिया महात्मा गांदी की और एक रैटर हुए है आपका नजरिया पूरे समाज को लेके, समाज के हर तपके को लेके भी उतने ही बड़ा है। वोही चीज़ आपको महात्मा बनाती है। और एचलिए एक राइटर हुए हैं, तॉमस वेब, उनकी एक बुग है। उस किताब का नाम है कि गांधी as a disciple and a man do। उस किताब में एक जिक्र मिलता है कि और वी कई चीज़े हैं उसमें और खासकर उसमें दसवे या दसवे अगले के कई पन्नों में हैं, जिसमें उनके का कि महात्मा गांधी को महात्मा किसने मना है। तो इस सिलसले में जो पहला नाम निकल के आता है, वो आता है शीमत रामचंदर का, जिन से गांधी जी का पत्रचार होता रहता था, उनके साथ पैट के विचार विमर्श करते था, और विशे होता था, अध्याद, धर्म, समाज, इन विशेव पून के साथ बड़ी जर्चा ह और एक टाइम तो किताब के ही बाप में कर रहा हूं कि ऐसा भी आया कि जब वो मुसल्मान और इसाई संतों के भी संपर्क में आये, और इत्ता ज्यादा वो प्रभावित हो गए थे, कि उन्होंने एक बार कंड़ोर्ण होने का भी सूचा, लेकि बाद में उनको लगा कि न वो एक गांधी से महतमा गांधी बने, इस तरह से उनका सफर्त है हुआ, इसमें कई और भी इंट्रस्टिंग पढ़ावर जिनके बारे में आगे बात करेंगे, लिकन ये एक बड़ा दिल्चस कुस्सा ही है, और दूसरी चीज आपको में बताओं कि, ये बड़ी अजीब स बात है कि, गांधी जी का, जब वो सौथ अफरीका में बगालत कर रहे थे, और किस तरह से उनको ट्रेन से सरफ इसलिए निकाल लिया गया था, कि वो उनका वो कलर्ड थे, जिसके हम आज की जबान में कहते हैं, और उनका समान फिक दी गया, उनको भी धक्के मार के बोगी स कि जबात हैं, जो ऑखिता है, जो इसके बारक्स से उनका विपरीफ दिशा में चले गए, वो एकदम शान्त हो गए, और उनकी शान्ती में इतनी ताकत थी, इतनी ताकत थी कि आज अगर कोई ये कहे, कि अगर कोई ये सवाल पूछे और हम अकसर देखते भी हैं, कि क्या ग गांधी कभी भी आप रासंगिक नहीं हो सकते और ये आपको इतिहास बार बार दोराता है वो बताता है कि कितने भी देशों के बीच में कन्फिलिक्ट हो जाए कभी भी युद्ध से हिंसा से उसका कभी समाधान नहीं हुआ अल्टिमेटली आपको बैठ के शांतिपून तरीके साब बातचीत करनी पड़ी और तभी उसका समाधान निकला और इसी लिए गांधी आज भी उतने प्रासंगिक है और आने वाले और शों में भी रहेंगे जी, बिल्कुल गांधी हमेशा से ही जिसकी जो जे बात कर रहते हुं की वो रिलेवेंट बने रहेंगे अ बात हियन दौर ग्रण है बात हमेशा की जाती है कि गांधियन थौट है गांधियन विचार है वो आखिर क्या है और वो कैसे एक जो नौर्मल सोसाइटी है उस庫ो बड़ी सुसाइटी बनाते हैं। क्या हैं गांदी जी की वो बाते हैं, जो एक समाज को उस समाज से आगी क्या समाज बनाती हैं। बनाते हैं, जो एक समाज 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 बनाते हैं। जब अपवास तोड़ा था वहाँ पर, जब वहाँ पर दंगे हो रहे थे और उसके विरोध में उन्हों रख लिया था। तो उस तब यह उन्होंने उपवास रख के विरोध कि विरोध करते हुए उसके खिलाब नाराज़ भी नाराज़ गए उनको यह बात पसंद यह जो एक अधने से छोटे सकत के आदमी ने एक उपास रख करके दिखा दिया और शायद ऐसा विश्व में कभी दूसरा उधारण को देखने को नहीं मिलेगा। तो यह थे महात्मा गांदी। ट्विश्व में महात्मा गांदी का युगदान क्यों है और क्यों उनको बार-बार यात किया जाता है। छोटी दी महात्मा गांदी की आज तक इंपोर्टेंट है। जो एक जिसके आऊपर प्रफ पच्छ भारत के अभियान की शरुवात की ये इस सरकार को इतने सालों बात करना पड़ा हला कि गांधी शुरू से उनकी एक लड़ाई भी हो गई कस्तूरवा गांधी से बहुत फेमस वो बात है जब उन्होंने उनको खुद ही ट्वालिट साफ करने के लिए बोला तो ये ज सिर्फ जिसका उर्दू में कर अपके अर्दू जवाने शिधा जबानि जमाखच निः क्या कि ऐसा होना चाहिए उन्होंने सबसे पहले कर दिखाए लिदिंग फ्रुवान ने जिए इन्होंने अवेचार इप भात्रा की इब कि उन्होंने तिर्फ प्रशध बात की उन्ह तो उस जबाने में यह चीज लेकर आए थे जो आज एक मुहीम चली हुई है कि सवच्छा बहुत ज़रूरी है अपने आपके जीवन का अभिन अंग है जब तक आप सवच्छ बाता वरंड में नहीं रहेंगे तो आपकी मान सिकता है सवच्छ कैसे होगी जी बिल्कुल सुच कैसे ही और एक गांधी की और खास बात थी कि वो लोगों से सीधे जुड़ते थे और पहली बार जो गाओं का एलिमेंट है वो गांधी ने लाया कि करांथी जब तक शहरों से नहीं छोटे-छोटे गाओं से होगी पंचायतों से होगी और जब 1917 में उन् जब आपके रूप से ही जमेदारी तौपी गई थी वहाँ पर उसारी चीज़ों को अरेंज करने का और गांधी ने पहला सत्ते ग्रह वहाँ तर शुरू है यह देखे हुआ है कि जब साओध अफरीका से गांधी जी वापस हिंदुस्तान लोटे तो अधी वेशन में उनक करपलानी वगरे यह सब तब वो जो अंदूलन चल रहा था वो नगरों और शहरों में ही केंदृत था और जब गांधी जी का सबसे आखरे मुन को मौके दिया कि हमारे महार सिर्फ यहाँ है और यह भी अपने विचार रखना चाहते है गांधी जी आए तो उन्होंने पहल बड़े बड़े नेता बैठे थे समै काना फूसी होने लगे उन्होंने क्या पात कर रहे हैं भी गांव से कैसे अंदूलन के गांगे बेपड़े जाहिल लोग है उनको क्या समझें लेकिन गांधी जी अप्नी बार पर अडे रह है उन्होंने गांगे वहां पर जो पहुत से लोगों ने एक के बाद करते एक करते सब गांदी जी के पाले पहुंच जुगा और पहली बार मौगा था जब सब को इनोंने गाओं की खागशनवाई पूरे गाओं में गया उनको ले नहीं दो तक पहुंचे लिकिन एक और बात यह यह उनने सो सत्रह में हुआ उ उनको ऐसा तोड़ा कि उन्होंने वो नौन कॉपरेशन मुवमेट को ही बंद कर दिया जी ऐसा हुआ था कि जिस वक गांदी जी अंदोलन कर रहे थे जो उनका और अहिंसक था हुआ तो उसमें जाहरे उनके विरोधी भी थे उसमें सबसे बड़े विरोधी तो कहा जाता है तो बढोल कुनको पसन करते हैं और कहानिया यूओ उनको पसंद करते थे ना वो गांदी जी को जो की गएल्यात ऐसा नहीं था उनके राजनेतिक मद्वेत थे वैचारिक मद्वेत थे लेकिन दोनों के एक दूसरे को लेकर इज़त थी और ठीक है गांधी जी का कहना था कि भाका सिंग ने जो रास्ता अपनाया है ये उचित नहीं है और इससे आजादी नहीं मिल सकती है ये अगर मिलेगे भी तो उसकी बहुत भारी खीमत हमें चुकानी पड़ेगी लेकिन गांधी जी अपनी जग़ा पर अडिक थे और उन्होंने जो अंदोलन शुरू किया अहिंसक अंदोलन वो उन्होंने मरते दम तक छोड़ा नहीं कभी भी नहीं छोड़ा ये जैसे मैंने शुरू करें जब इनकी शुरूबा रूप में हुई उनका मारा पीता गया सख भूश गया इसके बाव जो हिंसक नहीं हुए उनकी अब मरते दम तक उनकी पूरी आस्थाति अहिंसा में उन्हों का उन्हों का कि अहिंसा से बड़ी शक्ती दुनिया में और क्योंकि बहुत सारी गांधी की बात हो गई लगी जो सरकार की बात अगर हम करें अगी तो पचासवे वर्ष इस बार हो रहे हैं और सरकार तरी तरीके प्रोग्राम कर रही है प्लास्टिक फ्री इंडिया बनाने की कोशिश प्रार्वत्रे नरण मोदी यहां से शुरू कर रह यह कदम उठाने के लिया अभी भी स्कोप है कम से कम गांधी के नाम पर ही हम यह करें देगे बात यह है कि जब जाएगे तब सवेरा वाली बात है तो बड़ी अच्छी बात है अगर यह हो जाए और इसमें जह हम सच्छिता के हम जब बात करते हैं तो सरकार तो यह कि गांधी जी ने जब यह उच्छिता की बात की उनको इसका महत्व बहुत पहले से वालूम था उसका किसलिए वह दूर गर्शी थे वह बहुत आगे के सोच रहे थे बहुत उनको तब भी महनुम था कि गाउओ हमारे जैसे गरीब देश में गाउं को कितना महत्व है और आज भी देखिये, जो GDP जो फ्लेक्शुएट करती है बुरी तरह से, उसका बहुत बड़ा असर वो गाउं से हो रहा है, जिस देश में करीब 60-70 पीसद जो हमारा देश है वो गाउं में वसता है, अगर जब तक उसकी माली हाला ठीक नहीं होगी, तब तक हमारी GDP ठीक नहीं ह पड़ेगा, तब ही हमारे शेहर सुद्रेगा, उसको नजर अंदाज करके, उसके अंदेगी करके, हम कुछ नहीं कर सकते हैं, जी बिलकुल, और 150 साल ये जो होने जा रहे हैं, इसमें आपको भी अपना contribution देना है, क्योंकि जैसा हमने बताया है, गांधी जी हमेशा कहते थे कि शुरुवात आपको अपने घर से ही करनी है, चाहे सफाई हो, चाहे कोई नई बात करनी हो, आपको कैसा लगा ये प्रोग्राम, आप कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, आप भी बताएं, आपके क्या माइने हैं, 150 वी वर्षगाट महात्मा गांधी की उसके, आप आप हमारे चैनल को लाइक करें, सस्क्राइब करें, मारे अप को भी डाउनलोड करें, अप स्टोर में जाके, टाइप करना है आपको लगाए टिपलोजएड और जो पहला है पाए उसको डाउनलोड करें, वही मिलेंगी आपको आपके शेयर की सच्ची और सटीक ख़बरे वीडियो फॉर्मेट में, आज के लिए इतना ही, कल फिर व्लोटिंग एक और नए मुद्धे के साथ, फिलहाल के लिए दीजे हैं में इजाज़त, हमस्क्राइब